Historical perspective of embryology. First the contents: preformation theory, epigenesis theory, birth of modern embryology and the developmental biology. तो स्टूडेंट इसको स्टार्ट करने से पहले पहले हम देखते हैं कि थोड़ा सा ब्रॉड इसको सेंस में लेते हैं कि Embryology बेसिकली बाय डेफिनेशन आप जानते हैं कि ये एक ऐसी ब्रांच है बायोलॉजी की जिसके अंदर जाइगोट से लेकर बर्थ तक जितने भी इवेंट्स होते हैं, डेवलपमेंट होती है, उस सबको हम Embryology कहते हैं। यानी जाइगोट से एम्ब्रियो का बनना, एम्ब्रियो से एम्ब्रियो के अंदर डिफरेंट बॉडी पार्ट्स का बनना, फिर उसके बाद ग्रो करना, फिर बर्थ होना, ये सारा सारा क्या ये Embryology है। अच्छा, अगर हम देखें तो इनिशियली डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो थी वो थॉट्स पाई जाती थी। शुरू के साइंटिस्ट का कुछ लोगों का ये ख्याल था कि बेसिकली जो मदर है वो जस्ट क्या करती है, वो सैरोगेशन का काम करती है। सैरोगेशन का मतलब ये है कि मदर जस्ट क्या करती है, न्यूरिश करती है, परवरिश करती है यंग वन की अपने एब्डोमेन में रख कर। जो सारे ट्रेट्स हैं वो बेसिकली आते हैं फादर से। तो ये शुरू का एक सेंस था कि फादर एक्चुअली इनहेरिटेंस का बायस है, ट्रेट सारे फादर के होते हैं, मदर जस्ट क्या कर रही होती है, यंग वन को न्यूरिश कर रही होती है, उसकी डेवलपमेंट करवा रही होती है। अच्छा, बाद में जब फर्दर चला आगे इसको स्टडीज़ हुई, पता चला कि एग का साइज़ तो बहुत बड़ा है, स्पर्म बहुत छोटा होता है। तो फिर एक नई उन्होंने कहा जी चूँकि एग का साइज़ बड़ा तो मोस्ट प्रोबेबली एग जो है वो इनहेरिटेंस के लिए ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। अच्छा, अब इसे फर्दर जब आगे मर्द मजीद स्टडी की गई, जब मेंडल्स के लॉ आ गए तो मेंडल ने कहा जी नहीं, दोनों पेरेंट्स का इक्वल कंट्रीब्यूशन होती है ट्रेट्स में। तो फिर साइंटिस्ट ने जब इसको थोड़ा सा देखा तो उसमें उन्होंने कहा जी चूँकि एग के अंदर भी न्यूक्लियस उसी साइज़ का जितना स्पर्म वाला न्यूक्लियस है, तो एक्चुअली ये न्यूक्लियस के अंदर वो मटेरियल है जो क्या कर रहा है, इनहेरिटेंस का बायस बन रहा है, आगे बाकी से डेवलपमेंट करवा रहा है। अच्छा, अब हम देखते हैं तो जो मेन कंसेप्ट था वो शुरू में क्या था कि मदर का रोल नहीं है डेवलपमेंट में, फादर का मेन रोल है। मदर उसकी जस्ट क्या कर रही है, उसकी करेक्टर डेवलपमेंट में नहीं है बल्कि उसकी सैरोगेशन कर रही है। अच्छा, जो शुरू की थीरीज हमारे पास आई, एक थीरी जो थी that was the pre formation theory. Pre formation, pre का मतलब था पहले से, फॉर्मेशन का मतलब बना हुआ होना, पहले से बना हुआ होना। अच्छा, ये थीरी जो है ये सेवनटीन और एटीन सेंचुरी के अंदर ज़्यादा प्रीवेल कर गई। साइंटिस्ट का ये ख्याल है कि जो यंग वन प्रोड्यूस होते हैं तो जो सबसे पहली स्टेज है हमारी डेवलपमेंट की वो है जाइगोट स्टेज। जाइगोट था सिंगल सेल। तो साइंटिस्ट ने ये कहा जो जाइगोट से एक पूरा एनिमल, पूरा ह्यूमन बनता है, उस जाइगोट के अंदर उसके तमाम बॉडी पार्ट्स का मिनिएचर मौजूद है। यानी अगर हमारा हेड बनना तो एक छोटा सा हेड नुमा कोई चीज़ उस जाइगोट के अंदर मौजूद होगी।
हमारा हार्ट बना है तो छोटा है, एक छोटा सा मिनिएचर हेड हार्ट वहाँ मौजूद होता है, लंग्स मौजूद होंगे, यानी हमारे जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं उनकी माइक्रोफार्म्स, माइक्रोफार्म्स समझते छोटे छोटे फार्म्स जो है वो उसके ऑलरेडी जाइगोट के अंदर मौजूद होती हैं। इसलिए जब वो डेवलपमेंट स्टार्ट होती है तो फिर वो छोटा मिनिएचर जब वो बड़ा होकर पूरा हार्ट बना देगा, पूरा आर्म बना देगा, लेग्स बना देगा। तो ये एक शुरू की जो थ्योरी जो थी वो मौजूद थी कि मिनिएचर फार्म्स जो एग्जिस्ट करती हैं बाद में वही बड़ी होकर पूरा इंसान या पूरा एनिमल बना देती हैं। ये थी प्री फॉर्मेशन थ्योरी। फिर इसके बाद एक और थ्योरी आई, that was epigenesis theory. Epigenesis theory जो है वो ये एटीन मिड एटीन में आई थी और एपिजेनेसिस जो है वो बेसिकली ये एक्सप्लेन इस तरह से करती है कि उसने कहा जी जो भी एक ह्यूमन ने बनना है उसका रॉ मटेरियल सारा का सारा, या कोई भी एनिमल जो है उसका रॉ मटेरियल सारे का सारा पहले से मौजूद होता है जाइगोट के अंदर, और फिर वही रॉ मटेरियल जोड़ कर क्या किया था कि पूरा इंसान बना दिया, पूरा एनिमल जो है वो बना दिया जाता है। यानी ये सिंपल इसकी जो थ्योरी जो है कि जो एम्ब्रियो होगा शुरू का जाइगोट, उससे आगे एम्ब्रियो जो है उसके अंदर रॉ मटेरियल सारा मौजूद है। यानी अगर हार्ट है तो हार्ट को बनाने वाली तमाम चीज़ें पहले से मौजूद हैं, वो सारी आपस में मिलकर हार्ट बना देती हैं। प्री फॉर्मेशन ने तो कहा था कि छोटा सा हार्ट मौजूद है, जबकि एपिजेनेसिस ने कहा नहीं हार्ट नहीं है लेकिन हार्ट को बनाने वाला मटेरियल वहाँ ऑलरेडी मौजूद है। जैसे बोन्स को बनाने वाला मटेरियल वहाँ मौजूद है, वो मिलकर बोन्स बना देगा। तो ये जो है वो this was the epigenesis. Epigenesis की एग्जांपल यूँ ही है कि जैसे हमने एक बिल्डिंग बनानी है तो मटेरियल सारा पड़ा हुआ है, ईंटें पड़ी हुई हैं, सीमेंट पड़ा हुआ है, ईंटों को जोड़ने के लिए जो होता है वो हैमर या बाकी चीज़ें जो होती हैं वो सारी ऑलरेडी मौजूद हैं। तो जस्ट आपने वो चीज़ें जोड़ते चले जाना और एक पूरी बिल्डिंग बनी जाएगी। इसी तरह से एपिजेनेसिस कहती है कि हर चीज़ एम्ब्रियो के अंदर मौजूद है, वो आहिस्ता आहिस्ता क्या होगा कि पूरा एक एनिमल जो है उससे बनता चला जाएगा। अब उसके बाद इन दो थीरीज़ के बाद एक और थीरी आई जो कि मॉडर्न जहाँ से जो है वो एम्ब्रियोलॉजी स्टार्ट होती है, जैसे germ layer theory. Germ layer theory basically explain ये करती है कि जो एम्ब्रियो है उसके अंदर तीन जर्म लेयर्स बनती हैं, दो या तीन। उनके नाम है एक्टोडर्म, एंडोडर्म, अगर तीन है तो मीजोडर्म है, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। ये तीन लेयर्स बनती हैं एम्ब्रियो के अंदर, फिर हर लेयर से डिफरेंट बॉडी पार्ट्स बनते हैं। ये एक प्रैक्टिकल अप्रोच थी क्योंकि वाकई ही एम्ब्रियो के अंदर तीन लेयर्स बनती हैं। कुछ जो सिंपल एनिमल्स हैं उनके अंदर दो लेयर्स बनती है, जैसे सीलेंट्रेट्स के अंदर दो लेयर्स हैं, जबकि बाकी तमाम एनिमल जितने भी हायर फाइला के हैं उसमें तीन जर्म लेयर्स बनती हैं। उन तीन जर्म लेयर्स से आगे पूरा एनिमल का जो है बॉडी जो है वो डेवलप होता है। जैसे एक्टोडर्म से हमारी स्किन और नर्वस सिस्टम बनती है, इससे से मीजोडर्म से विजरल ऑर्गन, बोन्स और ये सारी चीज़ें जो है वो बनती हैं।
डेवलपमेंटल बायोलॉजी, अच्छा ये जो है ये मॉडर्न अप्रोच है। डेवलपमेंटल बायोलॉजी बेसिकली ये डेवलपमेंट और ग्रोथ का जो पैटर्न है एनिमल्स के अंदर उसको स्टडी करने का जो है नाम है। ये हम कह सकते हैं कि जो लेटेस्ट वर्जन कह सकते हैं Embryology का, वो हमारे पास डेवलपमेंटल बायोलॉजी की फॉर्म में आता है कि एनिमल्स की डेवलपमेंट कैसे होती है। डेवलपमेंट बायोलॉजी बेसिकली यूज़ करती है मोलेकुलर बेसिस को। वो ये कह रही है कि अगर कोई बॉडी पार्ट बन रहा है तो उसको बनाने के लिए प्रोटीन्स पहले बनती हैं, वो जीन्स मौजूद है, जीन प्रोटीन बनाएगा, फिर आगे बॉडी पार्ट बनेगा। तो जब मोलेकुलर अप्रोच को साथ लेकर डेवलपमेंट के प्रोसेस को समझा जाएगा, that will be called as the developmental biology.